नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Laxmi Farming में। किसान भाइयों, आज हम आपके लिए एक नई वीडियो लेकर आए हैं और आज की इस नई वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं blb के बारे में, जिसे हम bacterial leaf blight के नाम से जानते हैं। इस समय किसान भाइयों, हमें अपनी धान की फसल में bacterial leaf blight rog का प्रकोप काफ़ी ज़्यादा अधिक मात्रा में देखने को मिल रहा है। बहुत ढेर सारे किसान भाइयों ने कमेंट करके बताया कि सर, हमारे धान की फसल में bacterial leaf blight rog लग चुका है। आज की इस वीडियो में हम आपको इसके बारे में पूरी जानकारी देने वाले हैं कि आपको अपनी धान की फसल में इस रोग की पहचान कैसे करनी है, किस दवा को लेकर स्प्रे करना है, कितनी मात्रा में करना है और कैसे करना है। जो भी किसान भाई हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें सबसे पहले तो, जिससे उनको ऐसे ही अलग-अलग धान में लगने वाली बीमारियों के बारे में वीडियोस के माध्यम से जानकारी आसानी से मिल पाए। किसान भाइयों, bacterial leaf blight जो रोग होता है वह काफ़ी तेज़ी से हमारे धान की फसल में फैलता है। अगर आप समय रहते और शुरुआती दिनों में ही इस पर कंट्रोल कर ले जाएंगे, दवा का समय पर रहते स्प्रे कर देंगे, तो यह आपकी धान की फसल में रुक जाएगा और यह आपकी धान की फसल को नुकसान नहीं पहुंचाएगा। नहीं तो यह आपकी धान की फसल को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है और आपकी जो पैदावार है वह आपको घटकर देखने को मिलेगी। क्योंकि किसान भाइयों, यह सीधा हमारे धान की पत्तियों पर अटैक करता है और पत्तियों को यह काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। पत्तियां हमारी सूख जाती हैं, पीली पड़ जाती हैं, ख़राब हो जाती हैं, जिससे पौधे में भोजन कम बनता है, भोजन सही मात्रा में नहीं बन पाता है और हमारा जो पौधा होता है उसका विकास रुक जाता है। और इस समय, जिस समय हमारे धान की फसल में बालियाँ निकल रही हैं, तो भोजन की सबसे ज़्यादा आवश्यकता होती है। इसलिए किसान भाइयों, आप समय रहते अपनी धान की फसल में इस रोग का निवारण जरूर कर लें। किसान भाइयों, चलिए अब हम ये जान लेते हैं कि हमें अपनी धान की फसल में bacterial leaf blight rog की पहचान कैसे करनी है और यह रोग हमारे धान की फसल में सबसे ज़्यादा किस समय हमें देखने को मिलता है, इस रोग के लगने का कारण हो-, क्या होता है, क्यों यह रोग हमारे धान की फसल में हमें देखने को मिलता है। किसान भाइयों, एक बात को आप ध्यान में रखिएगा कि अगर आप समय रहते और शुरुआती दिनों में इसका समाधान कर लेंगे, निवारण कर लेंगे, तो यह आपकी धान की फसल में कंट्रोल हो जाएगा। लेकिन अगर आप समय रहते कंट्रोल नहीं कर पाएंगे तो यह काफ़ी तेज़ी से फैलता है और आपकी धान की फसल को काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचा सकता है। किसान भाइयों, यह जो रोग होता है, आप अपनी स्क्रीन पर इसकी कई ढेर सारी अलग-अलग फ़ोटोज़ देख पा रहे होंगे और यह सभी फ़ोटोज़ धान की पत्तियों की हैं। धान की पत्तियों में यह रोग हमें सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। इसमें क्या होता है, हमारे जो पत्तियां होती है उनके ऊपर हल्का सफ़ेद पीले कलर की हमें ये ऐसे धब्बे देखने को मिलते हैं, धारियाँ देखने को मिलती हैं, लाइनें, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर तमाम फोटोज़ में देख पा रहे होंगे। और कहीं कहीं हमको किसान भाइयों पीली और हल्की सी लाल कलर के भी धारियाँ देखने को मिलती हैं। यह इस रोग की पहचान होती है किसान भाइयों। किसान भाइयों, इस रोग में हमारे जो धान की पत्तियां होती हैं वह ऊपर से लेकर नीचे की तरफ पीली पड़ना शुरू होती हैं।
और यह जो रोग होता है वह अक्सर हमारे धान की फसल में हमें देखने को मिलता है और हर साल तमाम प्रकार की जो भी हम अलग अलग वैरायटी, चाहे आप पिछले साल कोई और वैरायटी लगाई हो, इस साल कोई और वैरायटी लगाई हो, हमें लगभग हर साल देखने को मिलता ही मिलता है। क्योंकि किसान भाइयों, यह जो रोग होता है वह फंगस और बैक्टीरिया के कारण होता है और फंगस और बैक्टीरिया इस समय हमें सबसे ज़्यादा अधिक मात्रा में अपनी धान की फसलों में देखने को मिलते हैं, क्योंकि वातावरण में नमी काफ़ी ज़्यादा हो जाती है, ओस के कारण, बारिश हो रही है, बहुत तमाम प्रकार के कारण होते हैं जिनके कारण हमारे धान की पत्तियों के ऊपर पानी जमा हो जाता है, पानी की बूंदें रह जाती हैं और उनमें हमारा जो बैक्टीरिया होता है या जो जीवाणु होता है, फंगस होता है, वह पनपने लगता है। उसी के कारण हमारे धान की फसल में यह फंगस जनित बीमारियां हमें देखने को मिलती हैं, जैसे कि ब्लास्ट रोग होता है, सिथ ब्लाइट होता है, ऐसे ही ये बैक्टीरियल लीफ ब्लास्ट है, BLB, ये सब तमाम प्रकार की जो है फंगस वाली बीमारियां होती हैं, यह सब बैक्टीरिया और फंगस के कारण हमें अपनी धान की फसल में देखने को मिलती हैं। किसान भाइयों, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, आपको दो फोटोज़ ऐसे देखने को मिल रही हैं जिनमें आपको कुछ पानी की बूंदें ऐसे देखने को मिल रही हैं, या एक एक फोटो में आपको हल्का सा धब्बा देखने को मिल रहा है। यह सब किसान भाइयों इसके बैक्टीरिया हैं, इसके फंगस है, जिनके कारण यह रोग हमें अपनी धान की फसल में देखने को मिलता है। और इसका जो लगने का कारण है किसान भाइयों, वह यह है कि इस समय जब हमारे धान की फसल में बालियां निकलना शुरू होती हैं तो ये सितंबर का महीना चल रहा है और इस समय वातावरण में नमी काफ़ी ज़्यादा है, टेम्परेचर जो है वह काफ़ी कम हो गया है, 25 से 30 डिग्री सेल्सियस के बीच में हमें देखने को ही मिल रहा है दिन भर में। और इस समय वातावरण में जो ये एटमॉस्फेयर है उसमें मॉइस्चर ज़्यादा हो गया है, नमी ज़्यादा हो गई, ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो गई है, उसके कारण हमें अपनी धान की फसल में यह फंगस रोग देखने को मिलता है। किसान भाइयों, यह जो रोग होता है वह काफ़ी ज़्यादा हानिकारक होता है हमारी धान की फसलों के लिए। और हमारे धान की फसलों में बालियाँ निकलते समय, बालियाँ निकलने से पहले तमाम प्रकार के यह रोग हमें देखने को मिलते हैं और हर समय हमारे धान की फसल को यह नुकसान पहुंचाते रहते हैं। अगर आप समय रहते इस धान इस रोग का अपनी धान की फसल में कंट्रोल नहीं करेंगे तो यह आपकी धान की फसल को, जैसा कि मैंने आपको बताया, काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है और आपकी पैदावार को काफ़ी ज़्यादा प्रभावित भी करता है। जैसे कि आप जो पैदावार आप उम्मीद कर रहे हैं कि इस बार हम इतनी पैदावार ले लेंगे, वह आपको नहीं देखने को मिलेगी अगर आपकी धान की फसल में यह फंगस जनित बीमारियां लग जाएंगी। तो आज की इस वीडियो में हम आपको दो दवाइयों के बारे में जानकारी देंगे जिनका स्प्रे करके आप अपनी धान की फसल में बैक्टीरियल लीफ ब्लास्ट को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। किसान भाइयों, धान की फसल में BLB को कंट्रोल करने के लिए वैसे तो मार्केट में बहुत ढेर सारी दवाएं आती हैं और बहुत ढेर सारे किसान भाई अलग अलग प्रकार की दवाओं का इस्तेमाल करते हैं, जो किसान भाई जिनको जानकारी नहीं है, पहली बार धान की खेती कर रहे हैं या फिर उनको इसके बारे में नहीं पता है कि वह कौन सी दवा का इस्तेमाल करें, या पिछले साल आपने दवा का इस्तेमाल किया था लेकिन आपको अच्छा रिजल्ट देखने को नहीं मिला था, तो अब आपको इसके बारे में सोचने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप बेस्ट रिजल्ट चाहते हैं, फर्स्ट टाइम में ही, फर्स्ट स्प्रे में ही आपको एकदम इसका फुल कंट्रोल ले, लेना चाहते हैं, तो आज की इस वीडियो में हम आपको दो दवाएं बता रहे हैं। इन दोनों दवाओं को अगर आप इनमें से कोई भी एक दवा का स्प्रे कर देंगे तो आपको अपनी धान की फसल में इसका फर्स्ट टाइम में ही 100% कंट्रोल देखने को मिलेगा। पहली दवा है किसान भाइयों streptocycline plus copper oxychloride. Streptocycline की आपको डोज लेनी है 18 ग्राम प्रति एकड़, कॉपर ऑक्साइड क्लोराइड की लेनी है आपको 500 ग्राम प्रति एकड़। दोनों दवाओं को आप एक साथ अपनी धान की फसल में स्प्रे कर देंगे तो यह जो BLB है, बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट, आपको अपनी धान की फसल में देखने को नहीं मिलेगा। काफ़ी बढ़िया और अच्छा कंट्रोल आपको देखने को मिलेगा किसान भाइयों। इसके अलावा जो दूसरी दवा है किसान भाइयों वो है कसूगामाइसिन प्लस कॉपर ऑक्सीक्लोराइड। इसका भी इस्तेमाल करके आप अपनी धान की फसल में बैक्टीरियल लीफ ब्लाइट को आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं। BLB किसान भाइयों हमारे धान की फसल में काफ़ी तेज़ी से फैलता है और इस समय जो हमारे धान की फसलों में में नमी ज़्यादा है, रोग बालियाँ निकल रही हैं, तो रोग भी काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलते हैं। और जैसा कि किसान भाइयों हमारे इलाके में, हमारी तरफ इस समय काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है। जैसा कि हम उत्तर प्रदेश के में आते हैं, हिस्से में आते हैं, और उत्तर प्रदेश में इस समय पिछले हफ्ते और इस हफ्ते काफ़ी ज़्यादा अधिक मात्रा में बारिश देखने को मिल रही है। और जैसे ही इतनी ज़्यादा बारिश होगी उतना ज़्यादा हमारे धान की फसल में या तमाम प्रकार की जो फंगस वाली बीमारियाँ होती हैं वह हमें देखने को मिलेंगी। इसलिए समय रहते आप दवाओं का स्प्रे करें और अपनी धान की फसल को एकदम सुरक्षित करें। किसान भाइयों kasugamycin plus copper oxide chloride की जो डोज है वह आपको लेना है 300 ग्राम प्रति एकड़। इतनी डोज अगर आप इतना इतनी मात्रा में अपनी धान की फसल में इसका स्प्रे कर देंगे तो आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और किसान भाइयों जब आप अपनी धान की फसल में दवाओं का स्प्रे कर रहे हैं तो आप किसी भी सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर या स्प्रेडर का जरूर इस्तेमाल करिएगा। इससे भी आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। हमने कई बार अपने वीडियो में यह बताया है कि अगर आप कोई भी दवा स्प्रे कर रहे हैं, फर्टिलाइज़र स्प्रे कर रहे हैं, जैसे कि NPK टॉनिक स्प्रे कर रहे हैं, कुछ भी स्प्रे कर रहे हैं, तो आप सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर ज़रूर इस्तेमाल करें। यह आपकी जो कार्य क्षमता है दवाओं को उसको बढ़ाता है, रिजल्ट आपको काफ़ी कम दिनों के अंदर देखने को मिलता है और इसका जो असर होता है वह लंबे समय तक बना रहता है। किसान भाइयों आपको सिलिकॉन बेस्ड स्टिकर की डोज लेनी है 80 से 100 ml प्रति एकड़। इतनी मात्रा पर्याप्त रहती है। आप अपनी धान की फसल में इसका स्प्रे करें, आपको काफ़ी बढ़िया और अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। किसान भाइयों अगर आपको आज की हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।
अगर आप किसी दवा के बारे में जानकारी चाहते हैं या किसी बीमारी के बारे में जानकारी चाहते हैं तो हमें जल्द से जल्द कमेंट करके बताएं। इस समय हमारे धान की फसल में जैसा कि आप जानते हैं तमाम प्रकार के रोग हमें देखने को मिलते हैं। अगर आप किसी भी अन्य रोग के बारे में जानकारी चाहते हैं तो कमेंट करके बताएं कि आपको किस रोग के बारे में जानकारी चाहिए। हम जल्द से जल्द आपको इसके ऊपर वीडियो बनाकर देने की कोशिश करेंगे। किसान भाइयों, फिर से अगर आपको हमारी इस वीडियो अच्छी लगी हो आज की, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, अपने किसान मित्रों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।